हेलो स्टूडेंट आज हम बात करते हैं साइन्टेस्ट और उनकी डिस्कवरीज के बारे में तो ये डिस्कवरीज बहुत पुछी जाती हैं साइन्टेस्ट के नाम पुछे जाते हैं बायलोजिस्ट के नाम पुछे जाते हैं सभी कॉम्पिटेटिव एक्जाम्स में तो आज हम लोग क्लास 11 के important scientist की list आपके सामने आ गई है ज़राद देखिए क्या दिया हुआ है कैरोलस लीनियास जो हैं उन्होंने बाइनोमियन नॉमन क्लेचर के बारे में बताया सिस्टेमा नैचुरी नाम की एक बुक को पब्लिश किया टू किंग्डम क्लासिफिकेशन इन्होंने दिया आगे आरेच विटेकर जो हैं इन्होंने फाइफ किंग्डम क्लासिफिकेशन के बारे में बताया जोर्ज बेंतम और जोजब डल्टन हुकर नैचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम के बारे में बताया एरिस्टोर्टल ने सबसे पहले classification scientific basis पर इन्हों नहीं दिया था एंटोनी वान लिवन होक ने फर्स टाइम लाइफ सेल को डेस्क्राइब किया था डिमेट्रे आइवानोस की इन्हों ने वाइरस नाम जो है सबसे पहले इन्हों नहीं दिया था ब्रिजनिक ने ये बताया कि जो तमाकू की infected पतियां जो होती हैं उनमें infection होता वो infection healthy plant की leaves में पहुँच जाता है क्योंकि उसमें contagium, vivium, fluidum नाम का liquid पाया जाता है ये क्या होता है? infectious living fluid होता है डबलू एम स्टेल ने ये बताया कि वाइरस जो होता है वो crystal form में पाया जाता है और crystal जो होते हैं वो large protein के बने होते हैं टी ओ डाइनर जो होते हैं इन्होंने वाइरोइड के बारे में discover किया था वाइरोइड को इन्होंने ही बताया था चलते हैं आगे next question की तरफ तो सभी बच्चों जड़ा like और subscribe भी करते रहें और आगे बढ़ते हैं हम लोग question Robert Brown इन्होंने nucleus को discover किया Matthew Sheldon जो थे इन्होंने examine किया कि plant को में observe किया कि जितने भी plant होते हैं उनमे different kinds की cells पाई जाती हैं वो cells मिलकर tissue बनाती है Theodore Swann इन्होंने animal cell को study करी और बताया आज जिसको प्लाजमा membrane कहते हैं यह outer layer होती है इसके बारे में Theodore Swann ने ही बताया था Swann ने यह भी बताया था कि जितने भी plant और animals हैं वो सब cell से compose हुएं या cell के बने product से compose हुएं Sheldon and Swan ने cell theory के बारे में बताया Rudolph Virtue ने modified cell theory दी या omni cellular e-cellular world की शुरुआत इन्हों नहीं करी Singer and Nicholson फ्लूड मोजोईक model of plasma membrane के बारे में बताया Camilo Golgi ने Golgi apparatus को discover किया George Paladay observed ribosome as dense particle under electron microscope Robert Brown described nucleus as a cell organelles flaming gave the name chromatin to the material of nucleus के बारे में बताया Julius Von Sash इन्होंने hydroponics के बारे में बताया था कि बिना मिट्टी के भी फसल को उगाया जा सकता है Liquid form में अगर हम nutrient provide करें तो पौधा भी develop होता है तो यह बात उन्होंने बतायी थी तो इसी method को hydroponics भी कहते हैं तो चलते हैं आगे question number 24 की तरफ तो दोस्तों वीडियो कैसी लग रही है तो जरूर लाइक और शेयर सब्सक्राइब करते रहें चलिए question number 24 की तरफ जोजव प्रीस्ट्री ने plant की growth के लिए air का क्या essential role है उसके बारे में बताया जेन इंजेन होस ने sunlight essential है plant के लिए इसके बारे में बताया जूलियस वान सैश ने ये बताया कि plant की growth के लिए glucose का production एक evidence firm में पाया जाता है और बहुत जरूरी है ये बात बताई TW angel man describe किया first action spectrum of photosynthesis के बारे में बताया कि जब photosynthesis process होता तो उसमें sunlight के importance होती है बिना sunlight के photosynthesis नहीं form हो सकता है ब्लैक में law of limiting factor के बारे में बताया गॉस्ट आफ एंबेडेन ओटो मेडियोड परनास ने glycolysis के बारे में बताया FW went ने auxin hormone के बारे में बताया E corosava इन्होंने gibralian hormone जो होता ने plant hormone जिब्रेलिक acid जो होता उसके बारे में बताया Charles Darwin Fences Darwin जो थे इन्होंने ये बताया observe कि कोलियोपेटाईल जो होता canary grass में responded to unilateral illumination by growing toward the light source उन्होंने बताया light की source के बारे में सूंग और co-worker ने ये observe कि इंटर नोडल सेग्मेंट जो होते हैं तंबाकू के plant में इस्टेम पर तो वहाँ पर क्या होता ऑक्जिन हार्मोन आज न्यूट्रियंट मीडियम में अगर प्रोवाइट करा दिया जाता है तो उसकी जो वैस्कुलर टिश्यू या इस्टेम कोकोनट मिल्क जो होता उसमें डियने में अगरा पाया जाता है मिलर ने आइडिंटिफाई किया कैनेटेन और एथलीन को हॉक्रियम ने डिसकवर किया